बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए आस्क मी एनीथिंग में। मेरा नाम है डॉक्टर माइकल ब्राउन और मैं यहाँ पर आपके साथ हूँ GOD TV फैमिली पर आपके सवालों का जवाब देते हुए। सुनिए, जब परमेश्वर ने हमें बचा लिया तो उसने हमें इसलिए नहीं बुलाया कि हम अपने मन की ओर ध्यान ना दें, परंतु अपने मन को नया हो जाने दें। परमेश्वर से सारी बुद्धि से प्रेम रख और अपने सारे मन से प्रेम रख। तो आप अपने सवाल पूछें, परमेश्वर के वचन को गहराई से समझें और उससे बुद्धि मांगे और उसमें मजबूत बने, ताकि हम उसको संसार में बेहतरीन तरीके से दर्शा सकें। आप इस तरह से GOD TV पर हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हमें ईमेल करें ask at God dot T V पर, फिर से ask at God dot T V पर ईमेल करें या पोस्ट करें फेसबुक पर, GOD TV के पेज पर फेसबुक में, या फिर हमें ट्वीट करें। अपना सवाल ट्विटर पर पूछें। हमारा पता है hash tag AMA D R Brown, ask me anything doctor Brown. ठीक है, अब ये क्या सवाल है? ये ईमेल से पूछा गया है। मैरी इंग्लैंड से जानना चाहती हैं, मनोविज्ञान के लिए मसीही दृष्टिकोण क्या है? मनोविज्ञान के लिए मसीहत का रुख ये है, वो इकलौते सच्चे परमेश्वर के अलावा कहीं और से जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। अब कुछ तो हैं जो हस्तरेखा विद्वान हैं, वो हाथों की रेखाएं पढ़ते हैं, वो हस्तरेखा विद्या जानते हैं, टैरो कार्ड पढ़ना जानते हैं, वो आपके किसी मरे हुए रिश्तेदार के बारे में जानकारी देंगे और बस वो एक तरह के विद्वान हैं। वो आपको देखते ही आपको पढ़ लेंगे और जान जाएंगे कि आप कौन हो। फिर कुछ सवाल पूछेंगे और फिर कुछ मिलते जुलते बटन दबाएंगे। खैर जो भी हो, पर वो आपके हाथ की रेखाओं को पढ़ने की कोशिश करेंगे। ये पूरी तरह से हस्तरेखा विज्ञान है और कुछ नहीं। आप उनसे ना मिले, उनसे परामर्श ना लें, चाहे वो कैसा भी विज्ञान हो या वो किसी भी तरह की दुष्टात्माओं का इस्तेमाल करते हों। वो दुष्टात्माओं को इस्तेमाल करते हैं, वो दुष्टात्माओं से अपनी जानकारी लेते हैं। जरा सोचिए, दुष्ट आत्माएं सैकड़ों सालों से हैं, तो ये दुष्ट आत्माएं अच्छी तरह जानती हैं कि आपके माता या पिता ने उस खास समय में आपको क्या कहा था। वो सालों पुरानी ये बात आपको दोहरा सकते हैं। आप भौचक्के हो जाएंगे, डर जाएंगे, अरे ये सच है। महज इसलिए कि वो सूचना सटीक है, इसका अर्थ ये नहीं कि आपका वार्तालाप किसी मरे हुए से हो रहा है। बाइबिल में ये वर्जित है, ये पूरी तरह से मना है। व्यवस्था विवरण 18, परमेश्वर ने इजरायलियों से कहा, जब तुम कनान देश में आओ तो भावी कहने वालों के पास मत जाना।
तांत्रिकों, ओझाओं या भूत साधने वालों के पास मत जाना जो शुभ या अशुभ मुहूर्त की बात करते हैं या शरीर के अंगों को पढ़ते हैं और ऐसी विद्या के द्वारा भावी कहने वाली बातें करते हैं या भविष्य बताते हैं। नहीं, उनके पास मत जाना। परमेश्वर तुम्हारे मध्य से नबी को उत्पन्न करेगा और परमेश्वर का वचन उसके मुंह में से निकलेगा। दोस्त, बाइबिल को पढ़ें, परमेश्वर के वचन को पढ़ें। परमेश्वर का वचन कभी टलता नहीं, हमेशा सच्चा है। उसके वचन में से बुद्धि को मांगे। और फिर अगर आपके पास कोई ऐसा सवाल है जो सीधे तौर पर आपको स्पष्ट नहीं है, तो परमेश्वर से बुद्धि मांगे। यीशु ने कहा, मेरी भेड़ मेरी आवाज को पहचानती है। पौलुस रोमियो को लिखता है कि जो परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वो परमेश्वर के पुत्र हैं। परमेश्वर का आत्मा हमें पाप से बचाकर धार्मिकता में लिए चलता है। पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर से एक अच्छा संबंध बनाएं, तब आप समझेंगे कि परमेश्वर को क्या प्रसन्न करता है क्या नहीं। पर परमेश्वर के पास जाएं, मनोवैज्ञानिकों के पास नहीं। या तो वो किसी तरह की विद्या जानते हैं तो आप उनसे बच कर रहें, या वो दुष्टात्मा की शक्ति को इस्तेमाल करते हैं तब तो आप बिल्कुल बच कर रहें। पर मैं तो उनके पास जा चुका हूँ, मैं तांत्रिक के पास गया था। मुआफी मांगे, यीशु के लहू के द्वारा साफ हो जाएं। अगर आपने उनसे कुछ लिया है तो उसे छुटकारा पाएं। किसी भी तरह का धागा या कोई गुप्त चीज उसे जला दें, प्रभु की स्तुति करें और अपने विवेक को शुद्ध रखें। मेरे दोस्तों, मेरी वेबसाइट है ask doctor brown dot org। हजारों की मात्रा में वहां से जानकारी लें, मुझसे संपर्क करें और हमारे ई ब्लास्ट के लिए साइन अप करें जो बिल्कुल मुफ्त है। हमसे फेसबुक, ट्विटर या यूट्यूब से संपर्क करें। ask doctor brown dot org पर जाएं। मैं आपको फिर मिलूंगा ठीक यहाँ GOD TV पर आस्क मी एनीथिंग में।
Thank you for watching the program. Dr. Brown is here to answer your questions. If you have something you want to ask, then either email ask at god.tv, tweet hashtag AMADRBrown, or go to the GOD TV Facebook page. We want to hear your question, so please contact us today.